गुरु और केतु का चांडाल दोष। जन्म कुंडली में चांडाल दोष दो प्रकार से बनते हैं। गुरु और राहु जब मिल जाते हैं तब चांडाल दोष लगता है। उसी प्रकार से कुंडली में गुरु और केतु मिल जाते हैं तब भी चांडाल दोष का निर्माण होता है। बेसिकली होता यह है कि आपकी कुंडली में ये दोनों ग्रह एक साथ कौन से हाउस में बैठे हैं उसके हिसाब से आपको ये तकलीफ देते हैं। मान लीजिए कि चांडाल दोष जैसे कि गुरु और राहु फर्स्ट हाउस में बैठे हैं तो आपके शारीरिक तकलीफ दे सकते हैं। अगर चतुर्थ भाव में बैठे हैं तो माता को कष्ट और उसके साथ साथ आपको धन के रिलेटेड और प्रॉपर्टी के रिलेटेड प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ सकते हैं। जब इनकी दशा महादशा चलती है तो बहुत प्रॉब्लम्स फेस करने होते हैं। गुरु राहु और गुरु केतु के चांडाल दोष से व्यक्ति जो है धार्मिक होने का आडंबर करता है। धार्मिक होता नहीं है लेकिन बाहरी दिखावा बहुत ही धार्मिक है, बहुत ही पूजा पाठ वाला है, इस प्रकार से करता है। हालांकि मन में छल कपट राहु करवाता ही है। इसके उपाय के स्वरूप गुरु राहु के चांडाल दोष निवारण यंत्र आता है, उसकी पूजा करके नदी में प्रवाहित करना जरूरी बनता है। हर तीन साल में ये पूजा नदी में प्रवाहित करने से फायदा होता है। ऐसे ही जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ।
गणपति महोत्सव में ये चार गलतियां कभी ना करें। वैसे तो विघ्नहर्ता होते हैं गणेश भगवान, लेकिन अगर ये आप गलती करते हैं तो आप मुसीबत में आ सकते हैं। गणपति स्थापना के समय जब भी आप गणेश महाराज को लेने के लिए जाए तब आपको जूते या चमड़े की कोई भी चीज़ नहीं पहननी है। दूसरा है कि जब भी गणपति महाराज का प्रसाद बनता है तो उसके अंदर तुलसी पत्ते काफ़ी लोग यूज़ करते हैं, लेकिन नहीं करने चाहिए। तीसरा है, जब भी गणपति महाराज का विसर्जन होता है उस वक्त गणपति महाराज का पीठ का भाग घर की तरफ नहीं होना चाहिए। अगर इनमें से कुछ भी गलती हो जाती है तो ये विघ्नहर्ता गणेश जी जो है उनका दोष लगता है। ऐसे ही जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ।
जय गणेश। गणेश पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। 19 सितंबर 2023 से गणपति महोत्सव शुरू हो रहा है। जी हाँ, गणेश चतुर्थी से गणेश पर्व की शुरुआत हो जाएगी। राशि के अनुसार आपको किस मंत्र का प्रयोग करने से गणपति भगवान की आपके ऊपर कृपा बनी रहेगी, कौन सा मंत्र करना है आपको, हम यहाँ पे आपको बताएंगे। लेकिन गणेश जी की स्थापना घर में होती है तब तक आपको शुद्ध आचरण करना है, दूषणों से दूर रहना है। जी हाँ, घर के अंदर लहसुन, प्याज, साथ ही नॉनवेज, मांस, मटन, इन सबसे दूर रहना है। साथ ही मन भी शुद्ध रखना है। सच्चे मन से की गई प्रार्थना अचूक सफलता देती है। राशि के अनुसार आपकी राशि को कौन सा मंत्र अनुकूल है, स्क्रीन के ऊपर जो दिख रहा है उस हिसाब से आप मंत्र कीजिए। वीडियो के अंत में आपको फुल स्क्रीन में दिखेगा ये सारे मंत्र। आपकी राशि कौन सी है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर लिखिए। ऐसे ही जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ।